English to Hindi opposite words first word है happy happy का opposite होता है sad happy का मतलब होता है खुश और sad का मतलब होता है उदास hard hard का opposite होगा soft hard का मतलब होता है सक्त और soft का नरम next heaven heaven का opposite होगा hell heaven का हिंदी में मतलब होता है swarg और hell का हिंदी में मतलब होगा narc next है heavy heavy का opposite होगा light heavy का मतलब भारी और light का hulka high high का opposite होगा law high का मतलब है उंचा 0-ES frank नेक्स्ट है higher, higher का मतलब होता है मजदूरी पर रखना इसका opposite होगा fire, यानी मजदूरी से निकालना नेक्स्ट है huge, huge का मतलब होता है विशाल या बहुत बड़ा और इसका opposite होगा tiny, huge का opposite tiny, tiny का मतलब बहुत चोटा next है hungry, hungry का opposite full, hungry का मतलब होता है भूखा और full का मतलब भरपेट next है idle, idle का opposite active, idle का मतलब बेकार या निश्क्रिय और active का मतलब चुस्त या सक्रिय next है in, in का opposite होगा out, in का मतलब अंदर, out का मतलब होगा बाहर next है include, include का मतलब शामिल करना, इसका opposite होगा exclude, exclude का मतलब छोड़ देना individual, individual का opposite है group, individual का मतलब व्यक्ती या अलग-अलग और group का मतलब सम्हू या जुन्ड, next है innocent, innocent का opposite है guilty innocent का मतलब होता है बेकसूर या सीधा साधा या मासूम, और guilty कसूरवार या दोशी next है inside, inside का opposite होगा outside, inside का मतलब है भीतर या अंदर, outside मतलब बाहर next है joy, joy का opposite, sadness, joy का मतलब खुशी, sadness का मतलब उदासी next है kind, kind का opposite है cruel, kind का मतलब दयालू, और cruel का क्रूर next है knowledge, knowledge का opposite है ignorance, knowledge का मतलब ज्यान, ignorance का मतलब अज्यान next है lack, lack का opposite है abundance या plenty, lack का मतलब कमी, abundance या plenty का मतलब भरपूर next है lady, lady का opposite है gentleman, lady का मतलब भद्र महिला, gentleman का मतलब भद्र पुरुश land, land का मतलब होता है जमीन, और land का opposite होगा sky, sky का मतलब आस्मान तो land का opposite हुआ sky, land, land का opposite है take off, land का मतलब उतरना और यहाँ पर take off का मतलब हुआ उड़ना large, large का opposite होगा small, large का मतलब बड़ा, और small का मतलब छोटा next है last, last का opposite है first, last का मतलब होता है आखिरी, और first का मतलब पहला next है late, late का opposite early, late का मतलब होगा देर, और early का मतलब जल्दी laugh, laugh का opposite cry, laugh का मतलब हंसना और cry का मतलब रोना lazy, lazy का opposite है active या busy, lazy का मतलब सुस्त या आलसी और active या busy मतलब चुस्थ या वियस्थ next है learn, learn का opposite है teach, learn का मतलब सीखना और teach का मतलब सिखाना leave, leave का opposite arrive या enter, leave का मतलब छोड़ना या विदा होना और arrive या enter, arrive का मतलब आना, पहुचना, प्रवेश करना यानि कि enter करना next है left, left का opposite होगा right, left का मतलब उल्टा और right का सीधा land, land का opposite है borrow, land का मतलब है उधार देना और borrow का मतलब उधार लेना next है less, less का opposite more, less का मतलब कम और more का मतलब ज्यादा होना next है let, let का opposite है forbid, let का मतलब जाने देना या अनुमती देना और forbid का मतलब मना करना या रोकना next है lie, lie का मतलब होता है जूट और lie का opposite होगा truth truth का मतलब such फुर से है lie, lie का मतलब है लेतना या आराम करना और इसका opposite होगा stand खड़ा होना, stand का मतलब खड़ा होना तो lie का opposite होगा है यहाँ पर stand और यहाँ पर lie का truth next है life, life का opposite होगा death Life का मतलब है जिन्दिगी और Death का मतलब है मौत Next है Light Light का opposite होगा Dark या Heavy Light का मतलब होता है प्रकाश और Dark का मतलब होता है अंधेरा और यहाँ पर Heavy का मतलब होता है भारी और इस Light का मतलब होगा हलका तो light का opposite dark भी होता है और दूसरे light का मतलब होता है heavy यानि हलका भारी नेक्स्ट है like, like का मतलब होता है पसंद करना और इसका opposite होगा hate या dislike मतलब पसंद ना करना likely, likely का unlikely, likely का मतलब होता है संभव और unlikely का मतलब होगा असंभव नेक्स्ट है liquid, liquid का opposite है solid, liquid तरल या द्रव्य और solid का मतलब है ठोस या सक्त नेक्स्ट है little, little का opposite है big या large little का मतलब होता है थोड़ा या नन्ना और big या large में यहाँ पर मतलब होगा ज्यादा या बड़ा नेक्स्ट है live, live का opposite है die लाईव का मतलब है जीना और die का मतलब मरना Lonely, lonely का opposite है crowded, lonely का मतलब निर्जन या अकेला और crowded का मतलब भीडभार या भरा हुआ नेक्स्ट है लॉंग, लॉंग का उपोजिट होगा शॉट, लॉंग का मतलब होता है लंबा और शॉट का मतलब नाटा लूज, लूज का उपोजिट टाइट, लूज का मतलब धीला और टाइट का मतलब सक्त Lose, Lose का Opposite है Find या Win Lose का मतलब खोना या हारना Find या Win का मतलब पाना या जीतना मतलब विन करना Next है Loser, Loser का Opposite है Winner Loser का मतलब ऐसफल वैक्ती और Winner का मतलब सफल वैक्ती Lost, Opposite होगा इसका Found Lost का मतलब खोना और Found का मतलब पाना Loud, Loud का opposite है Quite Loud का मतलब उचे स्वर, से या तिवर Quiet, निशब्द या शान्त या मृदू Love, Love का opposite है Hate Love का मतलब प्यार और Hate का मतलब ग्रिणा Lovely, मतलब प्यारा Lovely का opposite Terrible, मतलब डरावना या भद्दा Low, Low का opposite High Low का मतलब नीचा High का मतलब उचा Lower, Lower का opposite Raise Lower का मतलब कम करना Raise का मतलब बढ़ाना Major, मतलब बालिग, Minor, ना बालिग या मामुली तो Major का Minor Male, Female Male का मतलब पुरुष, Female, Mahila Man का Woman Man का मतलब आद्मी और Woman का मतलब आरत Many, Many का opposite है Few या Some Many का मतलब कई या नेक और Few या सम का मतलब कुछ, कम या दो चार Marriage, Marriage का opposite Divorce Marriage का मतलब है शादी और Divorce का मतलब तलाक Married, Divorce या सिंगल Married का मतलब शादी शुदा Divorce या सिंगल का मतलब तलाक शुदा, अकीला या कुवारा Next है Marry Marry का मतलब शादी करना Divorce मतलब तलाक दीना Next है Marvellous Marvellous का मतलब है Shandar, Adbud और इसका opposite होगा Terrible मतलब खराब या भयानक Marvellous का opposite है Terrible Master, Master का मतलब है मालिक और Master का opposite है Servant मतलब नौकर Mature, Paripakwa, Poonia, Vixit Immature, A Paripakwa, A Vixit Mature का opposite, Immature Maximum, मतलब अधिकतम Minimum, मतलब न्युनतम Mean, Mean का opposite है Generous Mean मतलब कंजूस Generous मतलब उदार Mend, Mend का opposite Break Mend का मतलब सुधारना या मरम्मत करना Break का मतलब तोड़ना Mess, Gडबड या आवेवस्तित Mess का opposite Order यानि सू वेवस्ता या वेवस्तित मतलब सुधारना या यावेवस्तित